रिद्धि पटेल Modi और हिंदू के against बयानबाजी की तो America ने क्यों अरेस्ट किया है, चलिए समझते हैं पूरा मामला।
And I hope one day somebody brings the guillotine and kills all of you.
ऐसे ही सिंपल लैंग्वेज में केस स्टडी को समझने के लिए हमें ज्वाइन कर सकते हैं। रिद्धि पटेल एक भारतीय अमेरिकी महिला जिन्होंने अमेरिका के बेकर्सफील्ड शहर की सिटी काउंसिल में एक भाषण दिया था, जिसमें उन्होंने फिलिस्तीन के समर्थन में बोलते हुए और इजरायल की निंदा न करने पर मेयर और काउंसिल के सदस्यों को जान से मारने की धमकी दी।
Wonderful. And they still won't let them unionize. So she
उनके इस भाषण के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और उन पर 16 गंभीर अपराधों के आरोप लगाए गए। वो प्रो पैलेस्टाइन स्टांस लेते हुए इजरायल हमास कॉन्फ्लिक्ट के लिए सीज फायर रेजोल्यूशन पास करने की मांग की।
to me as an, someone who's been an organizer for the past couple years that none of you care because you got
साथ ही वो Hamas का सपोर्ट में बोलते हुए council members और मेयर को threat करते हुए कहा कि हम आपके घर आकर मिलेंगे, हम आपको मार देंगे।
And I hope one day somebody brings the guillotine and kills all of you and kills all of you.
उन्होंने कहा कि किसी दिन कोई guillotine लेकर आएगा और आप सबको मार देगा। उनके भाषण का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसमें उन्होंने गांधी और चैत्र नवरात्रि का उल्लेख करते हुए धमकी भरे शब्द कहे।
Parade Gandhi around as a Hindu.
इस घटना की वजह से उनके खिलाफ जनता और मीडिया में काफी आक्रोश उत्पन्न हुआ है।
इस मामले की जड़ में इजरायल फिलिस्तीन संघर्ष है, जिस पर विश्व समुदाय विभाजित है। कुछ देश फिलिस्तीन का समर्थन करते हैं, जबकि कुछ इजरायल का। अमेरिकी सरकार खुलेआम इजरायल का समर्थन करती है, जिससे अमेरिकी शहरों में इस विषय पर बहस और भी तीव्र हो गई है।
रिद्धि पटेल के मामले को समझने के लिए हमें उनके भाषण की सामग्री, उनके द्वारा उठाए गए मुद्दों और उनके भाषण के परिणामों को विस्तार से देखना होगा। उनके भाषण में उन्होंने जो बातें कहीं, उनका सामाजिक और राजनीतिक प्रभाव और उनके भाषण के बाद उत्पन्न हुए विवाद को भी समझना होगा। अंत में रिद्धि पटेल का मामला न केवल एक व्यक्ति के भाषण के बारे में है, बल्कि यह बड़े सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों के बारे में भी है। रिद्धि पटेल के भाषण ने न केवल उनके निजी विचारों को प्रकट किया, बल्कि यह भी दिखाया कि कैसे एक व्यक्ति के शब्द और कार्य व्यापक सामाजिक और राजनीतिक प्रतिक्रियाओं को जन्म दे सकते हैं। इस मामले ने अमेरिकी समाज में फ्री स्पीच, धार्मिक स्वतंत्रता और राजनीतिक अभिव्यक्ति के अधिकारों की सीमाओं पर भी चर्चा को आमंत्रित किया है। इन्हीं सब कारणों से रिद्धि पटेल को गिरफ्तार कर लिया गया है।